बेब्लेड बर्स्ट में आपने डार्क फ्लक्स का नाम तो सुना ही होगा, लेकिन क्या आपको पता है कि बेब्लेड के अंदर Dark Flux Kaise Aata Hai? चलो मैं आपको बता देता हूँ। तो यार डार्क फ्लक्स, जिसे हम जापानीज डब के हिसाब से डार्क टर्बो के नाम से जानते हैं, और ये हमें पहली बार Beyblade Burst Rise में इंट्रोड्यूस किया गया था। तो यार अब तक डार्क फ्लक्स को सिर्फ दो ही बेब्लेडर यूज कर चुके हैं, जैसे कि ऑथर पैरागिन और बेंट डिवॉय। एक तरफ हाइपर फ्लक्स को एक्टिवेट करने के लिए बेब्लेडर को अपने बेब्लेड के साथ सिंक होना पड़ता है, उसके अपोजिट जो डार्क फ्लक्स है उसे सिर्फ एक डार्क टाइप बेब्लेडर यूज कर सकता है। डार्क फ्लक्स से हम सामने वाले अपोनेंट के बेब्लेड का हाइपर फ्लक्स एब्जॉर्ब कर सकते हैं। डार्क फ्लक्स को डार्क ओरा वाले ब्लेडर्स या तुम समझ सकते हो कि डार्क पावर वाले बेब्लेडर्स ही यूज कर सकते हैं। डार्क फ्लक्स बेब्लेडर के डार्क रेजोनेंस से एक्टिवेट होता है, मतलब तुम समझ सकते हो कि बेब्लेडर के अपने बेब्लेड के प्रति डार्क पावर से लगाव होना।